तो नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब? स्वागत है आपका वीडियो में। और हम अभी जो है इस सॉफ्टवेयर के बारे में आपको बताने वाले हैं, लिब्रे ऑफिस के बारे में। और सभी जो टाइपिंग जो टेस्ट होते हैं वो लगभग लिब्रे ऑफिस में ही होते हैं, विंडो में या फिर उबंटू में। तो मैंने जैसे पहले ही बता दिया, लिब्रे ऑफिस और उबंटू में बेसिक सॉरी विंडो और उबंटू में बेसिक फ़र्क ये है कि जो यहाँ पर जो फ़ॉन्ट है ना, फ़ॉन्ट सेम काम करता है, बशर्ते जो स्पेशल कैरेक्टर का जो कोड है ना वो दोनों में चेंज हो जाता है। किसमें? उबंटू में अलग होता है स्पेशल कैरेक्टर का कोड और इसमें अलग होता है, ठीक है। इसमें जो विंडो में जो कोड होता है ना, जैसे कि अल्टर जो कोड होता है वो होता है, और उसमें जो है control shift control shift plus U plus code होता है, ठीक है। तो चलिए जो है इस सॉफ्टवेयर के बारे में एक डिटेल हम नॉर्मल से देखते हैं, टाइपिंग जो है करना है उसके उद्देश्य से। बाकी इस सॉफ्टवेयर के बारे में अगर और कुछ आपको जानना है तो नीचे कमेंट कीजिए। अगर आप लोग बहुत सारा कमेंट करते हैं ना, तो मैं इसका एक पूरा जो ट्यूटोरियल आपको बना दूंगा। ये सॉफ्टवेयर मैं बहुत दिन से यूज करता हूँ और ये बहुत बढ़िया भी है। एम एस वर्ड में बहुत सारा फंक्शन होता है, बहुत सारा पंचायती होता है, तो उसे ये थोड़ा ज़्यादा अच्छा लगता है, रिलेबल लगता है। तो चलिए देखिए इसमें क्या क्या है। इसको बोलते हैं, ये देखो जी, इसको बोलते हैं मेनू बार। मेनू बार सब लोग जानते हैं, मेनू रहता है उसमें file, edit, view, insert, format जो भी है, ठीक है ना। और ये जो दूसरा रहता है ना, इसको बोलते हैं स्टैंडर्ड टूल बार। ये अगर आपको नहीं दिख रहा होगा ना तो जादू से इसको ले आना। ये देखो, ये स्टैंडर्ड टूल बार यहाँ ऑन है ना, अगर ऐसे करूँगा तो चला हो जाएगा, गायब हो जाएगा। तो उसको पहले रखो। जब भी टाइप करने बैठोगे ना आप वहाँ, तो दो टूल बार आपके पास होना चाहिए, स्टैंडर्ड और फॉर्मेटिंग। ये देखो फॉर्मेटिंग टूल बार यहीं पर कहीं पर, ये देखो, ठीक है, ऑन है तो ये वाला है। अगर आपको कुछ डॉक्यूमेंट में नीचे में कुछ गोला सोला बनाने के दिया रहेगा ना, तो ये वाला जो टूल बार है ना उसको भी आप ऑन करके रख लेना ऐसे करके, क्लियर, ठीक है। ये जो मैंने आपके पास जो टाइपिंग पेज रखा है, वास्तव में ये सहायक ग्रेड थ्री का एक टाइपिंग पेज है, सेम इसी तरह से होता है। मैंने तीन चार बार ये एग्जाम जो है दिलाई है, क्लियर। तो आपको टाइप कैसे करना है, तो टाइप जो है सिंपल कृति पेट का जो, जो होता है ना, जैसे कि जैसे कि हम यहाँ पर टाइप कर देते हैं जांजगीर चांपा, यहाँ से जांजगीर चांपा जिला है। अब जैसे कि मेरे को कोष्टक लगाने हैं तो अल्टर जीरो एक सौ अट्ठासी, अल्टर जीरो एक सौ नवासी, इस प्रकार से मैं कोष्टक ला सकता हूँ। तो इस तरह से आपको क्या करना है, टाइप करना है, ठीक है। टाइप करने में कोई इशू नहीं है। आप जो टेप मारेंगे ना तो ये आगे बढ़ेगा। जैसे कि आपको पैराग्राफ देना है तो ये टेप लगाना है, ये छूट गया। इस प्रकार से आपको आप इसमें टेप लगा सकते हैं। यहाँ पर आपको इतना वाला जो पॉइंट है उसको आगे सरकाना है तो आप जो है इंडेंट का यूज करेंगे इस प्रकार से। देखिए सरक गया, ठीक है। तो बाकी सब चीज़ एम एस वर्ड की तरह ही होता है। अब देखिए इसमें जो एम एस वर्ड की तरह नहीं होता है उसको बात करते हैं। तो पहला हमने बता ही दिया कि वो जो स्पेशल करेक्टर का जो कोड है अगर उबंटू में करोगे ना तो चेंज हो जाएगा, विंडो में लिब्रे ऑफिस में करोगे तो जो करेक्टर का जो कोड है ना सेम रहेगा, कुछ नहीं बदलेगा। मतलब विंडो और विंडो में करोगे ना तो एम एस वर्ड और लिब्रे ऑफिस एक टाइप हो जाएगा, बस सॉफ्टवेयर का बस फर्क हो जाएगा। अगर आप कोई चीज़ इंसर्ट करना चाहते हैं तो ये इंसर्ट में जितना भी इंसर्ट करना चाहते हो ना सब चीज़ में भरा पड़ा है। जैसे कि सबसे ज़्यादा ज़रूरत पड़ता है किसी का हमको कोड नहीं है पता है ना, तो इंसर्ट कराना पड़ता है, तो इंसर्ट स्पेशल करेक्टर आ जाओ यहाँ पर। ये देख लो आपको मान लीजिए इसका जो कोड पता नहीं है प्र का, तो कितना है अल्टर 231। और यहाँ पर देखो अगर उबंटू में कर रहे हो ना तो आपको क्या दबाना पड़ेगा, control shift U plus E seven दबाना पड़ेगा। और डेसिमल का तात्पर्य यही है, अगर आप विंडो में हो तो क्या दबाना पड़ेगा, अल्टर 231 दबाना पड़ेगा, करेक्ट, ठीक है। तो इंसर्ट ऑप्शन में जितना भी इंसर्ट करना है वो चीज़ दिया गया है। इधर जो ये है स्टेटस बार, यहाँ पर जो भी चीज़ें यहाँ पर हो रही है वो सब दिखाई देती हैं। कोई चीज़ आपको खोजना है तो यहाँ पर एडिट में फाइंड कमांड होता है, देख लीजिए ये फाइंड एंड रिप्लेस का भी ऑप्शन, लेकिन ये टाइपिंग में जनरली यूज होने वाली चीज़ें नहीं है। पेज सेटअप सबसे महत्वपूर्ण है और दूसरा है ऑटो करेक्ट ऑप्शन। तो ऑटो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर से देखो, एक तो स्पेलिंग ग्रामर है, इसको जैसे ऑन करोगे ना पूरा लाल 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 यहाँ पर देखो पूरा टाइपिंग, मतलब आँख में फर्क पड़ता है और आप सही गलत को नहीं देख पाते हो। हमेशा इसका जो है ना हिंदी टाइपिंग करोगे तो इसको तो ऑफ ही करके रखो, क्लियर। ये स्पेलिंग क्या है क्लिक करके देख लो, अभी जिस चीज़ को सेलेक्ट होगा उसका स्पेलिंग बताएगा, तो ये फालतू चीज़ है, इसको बंद करो। आगे देखिए सबसे इंपॉर्टेंट है ऑटो करेक्ट ऑप्शन, जो कि कहाँ पर है, यहाँ पर है, ये देखो इसको हमेशा भाई ये यहाँ पर इसको देख लो, आ, ये वाला चीज़, ये वाला चीज़, ये वाला चीज़, ये वाला चीज़, ये ये रिप्लेस देखो। वैसे ना देखा जाए तो मैं इसको ना पहले से सेटिंग करके रखा हूँ, इसमें जितने भी चीज़ें हैं ना जो रिप्लेस करने के उसको डिलीट करना है आपको, कोई भी चीज़ रिप्लेस मत हो, नहीं तो एक चीज़ को टाइप करोगे दूसरा टाइप हो जाता है, ठीक है। ये देखिए अगर इसमें सब में क्लिक कर दूंगा ना तो वही आय का बाएं टाइप होगा, ठीक है। रिप्लेस डैश, डैश डालोगे तो रिप्लेस हो जाएगा, है ना, तो इससे आपका जो हिंदी टाइपिंग पूरा खराब हो जाएगा। अब देखो capitalise first letter of every sentence, तो इसका मतलब क्या है कि जैसे आप इसको ऑन करोगे ना तो हर सेंटेंस के पहला जो वर्ड है ना उसको कैपिटलाइज कर देगा और इस तरह से आपका जो टाइपिंग है ना ऑन के तान होता जाएगा, क्लियर। तो इस तरह से इसको हमेशा आपको ऑफ करके रखना है, क्लियर। तो ऑटो करेक्ट ऑप्शन आप जो है मत भूलिएगा। अगला जो महत्वपूर्ण देखते हैं वो क्या है ना आपका क्या बोलते हैं शॉर्टकट की है तो शॉर्टकट की जो है ना आपको याद रखिए ना, इसमें बहुत सारे डिफ़ॉल्ट शॉर्टकट की होते हैं, लेकिन अगर आपको शॉर्टकट की नहीं मिला है, जैसे कंट्रोल बी दबाने पर बोल्ड नहीं हो रहा है, करेक्टर वाला डायलॉग बॉक्स नहीं आ रहा है, तो आपको शॉर्टकट की यहाँ से आप खुद बना सकते हैं। इसके बारे में एक और वीडियो मैं अलग से बना दिया हूँ, आप डिस्क्रिप्शन में चेक कर लीजिए, वहाँ से आपको मिल जाएगा। अगला जो महत्वपूर्ण चीज़ है, जैसे कि आपको पेज सेटअप करना है, सबसे महत्वपूर्ण वही है। तो देखो पेज सेटअप यहाँ से आपको करना है। अब देखिए यहाँ पर मार्जिन इंच में है, है ना, जितने भी 0.3 इंच, 0.59 इंच। अब जैसे कि आप जो परीक्षा में दे दिया है आपको सेंटीमीटर में, ठीक है ना, आपको परीक्षा में दे दिया है कि भाई जो है लेफ्ट को दो सेंटीमीटर और जो है छोड़िए का के। अब यहाँ पर तो ये क्या है, इंच में है, तो कैसे करोगे? तो इसके लिए क्या सॉल्यूशन है, आपको इस जो है ना जो दिया हुआ है आ, मात्रक कहना चाहिए, यूनिट, उसको चेंज करना पड़ेगा। तो वो कहाँ से करोगे, आप चले आ जाओ किसमें, टूल्स में, ऑप्शन में चले जाओ, और उसके बाद जो है यहाँ पर है जनरल, ये देख लीजिए लिब्रे ऑफिस है ना, इसमें जो जनरल है जनरल में आएगा, और ये देख लीजिए यहाँ पर आ, नहीं नहीं राइटर में आइए भाई, ये राइटर में आइए, राइटर में जनरल आइए, और यहाँ पर इंच है उसको किसमें चेंज कीजिए, सेंटीमीटर में, ये ओके हो गया। अब जब आप आ जाएंगे ना किसमें, पेज स्टाइल में, तो आप देखेंगे ये सेंटीमीटर में चेंज हो गया। तो इस तरह से आप अपने लेफ्ट राइट टॉप बटन को चेंज कर सकते हैं। अगर आपको पेज बॉर्डर देना है तो यहाँ पर देखिए पेज बॉर्डर का भी ऑप्शन है, आप यहाँ पर ऐसे देंगे तो अप्लाई करेंगे तो ये देख लीजिए आ गया। क्लियर, ठीक है। ये बाकी इसमें टाइप करने में जैसे ये कृति पेड पेड जो फॉन्ट है ना वही सिलेक्ट है, तो जो टाइपिंग होता है ना बिल्कुल एम एस वर्ड की तरह होता है, जितना अल्टर कोड है वो सब इसी पर लागू होता है, बशर्ते जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो क्या हो, विंडो हो। अगर यही सॉफ्टवेयर उबुंटू में काम करेगा ना तो वो जो स्पेशल करेक्टर जो कोड है ना वो बदल जाएगा। कैसे बदल जाएगा, जैसे देख लीजिए एक कोड ले लीजिए, उदाहरण के लिए इसमें आ जाइए मोर करेक्टर, तो ये ले लीजिए उदाहरण के लिए भा मिलेता, ठीक है। इसका जो अल्टर करेक्टर वाला कोड है अल्टर 246, और उबुंटू में इसी का कोड होगा control shift U plus F six, ठीक है, क्लियर ना, ठीक है। तो इस तरह से ये होता है। और बाकी इसमें टाइपिंग करने में बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है। कहीं पर फॉर्मेटिंग के लिए आपके पास दो ऑप्शन है ना, जब भी आप जो है फॉर्मेटिंग करें, ये जो साइड बार है ना इसको हमेशा ऑन करके करिए। फॉन्ट यहाँ से चेंज करने में बहुत आसानी होती है। आप लोग को अगर ये आपके सॉफ्टवेयर में नहीं दिख रहा है तो आपको क्या करना है, व्यू में जाना है, व्यू में जाकर ये साइड बार है इसको दबा देना। जैसे कि ये करूँगा तो बंद हो जाएगा, भाग जाएगा वो, और जैसे इसे चालू करूँगा तो आ जाएगा। तो यहाँ से फॉर्मेटिंग करने में बहुत आसानी होती है। जितना भी कंट्रोल बी कंट्रोल आई जितना भी चीज़ है ना यहाँ से सब जो है ये सुपर स्क्रिप्ट है, सब स्क्रिप्ट है, ये जितना भी चीज़ें हैं यहाँ से चेंज होता है। और लगभग लोग जितने जो शॉर्टकट्स हैं control B control I control U control S justify, ये सब चीज़ यहीं पर है। और जो विंडो में जो होता है ना एम एस वर्ड में, वही चीज़ यहाँ पर भी होता है। जैसे कंट्रोल एल करेंगे तो ये लेफ्ट चला जाएगा, कंट्रोल ई करेंगे तो ये राइट सेंटर में आ जाएगा, कंट्रोल आर करेंगे तो राइट चला जाएगा, कंट्रोल जे करेंगे तो ये जस्टिफाई हो जाएगा। अगला एक महत्वपूर्ण चीज़ होता है लाइन स्पेसिंग अगर बढ़ाना हो, जैसे बुलेट एंड नंबरिंग देंगे ना तो लाइन स्पेसिंग जो है बढ़ाना पड़ता है। ये देख लीजिए इसमें जो है स्पेसिंग ज़्यादा है किसके बजाय इसके अपेक्षा। तो यदि इसकी स्पेसिंग को हमको बढ़ाना है तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आप सीधा चले जाइए फॉर्मेट में और यहाँ पर देखिए स्पेसिंग है, ये यहाँ पर आप जो है अपने हिसाब से जो है लाइन स्पेसिंग जो है चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर इंक्रीज इंडेंट इंडेंट है, यहाँ पर देख लीजिए लाइन स्पेसिंग है, लाइन स्पेसिंग है, लाइन स्पेसिंग है, इंसर्ट पैराग्राफ स्पेसिंग भी यहीं पर है। तो यहाँ पर जो है 1.5 करेंगे तो ये 1.5 में क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। तो इस तरह से आप लाइन स्पेसिंग दे सकते हैं। तो दोस्तों ये रहा इस सॉफ्टवेयर का पूरा जो है जानकारी जो टाइपिंग करने में लगभग लगभग जो यूज होता है। बाकी इसका पूरा सॉफ्टवेयर का अगर आपको ट्यूटोरियल चाहिए तो आप नीचे कमेंट कीजिए, मैं कोशिश करूंगा कभी इसका बनाने की। तो धन्यवाद दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को शेयर कीजिए ताकि लोगों को जानकारी मिल सके। Thank you.